नमस्कार दोस्तों, welcome to GK tricks. इस वीडियो में हम RBSE 9th class की rajasthan gk की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। हमारे ये वीडियो reet के लिए तो काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है ये, इससे काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट जब आपका थर्ड ग्रेड का एग्ज़ाम होगा उस समय आपको अगर मैं याद ना आ जाऊँ और हमारा ये कंटेंट याद नहीं आ जाए, आप देख लीजिएगा। मैंने पूर्ण शिद्दत और ईमानदारी के साथ आपको ये मैटर उपलब्ध करवाया है। आपको केवल इतना चाहिए कि आप ईमानदारी के साथ इसे फॉलो करें, जितना भी फैक्ट आपको प्रोवाइड कराएं उनको कहीं पर लिख लें और बार-बार इनका रिवीजन करें। तो इस वीडियो में हम चैप्टर नंबर 6 और 7 के क्वेश्चन कवर करेंगे। चैप्टर नंबर 1 से लगाकर 5 तक का मैटर हमने पहले कवर कर लिया है दो वीडियो के माध्यम से। ये हमारा इस बुक का अंतिम वीडियो है। तो शुरुआत करते हैं चैप्टर नंबर 6 से, जिसका नाम है राजस्थान का एकीकरण। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, भूपाल सिंह ने कब राजस्थान यूनियन बनाने के उद्देश्य से राजस्थान, गुजरात और मालवा के राजाओं का एक सम्मेलन उदयपुर में बुलाया? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ये सम्मेलन बुलाया गया था 25-26 जून 1946 को। थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा। इस सम्मेलन में कुल 22 राजा शामिल हुए थे। के एम मुंशी को संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया गया था। तो इफेक्ट आप ध्यान रखिएगा। इस सम्मेलन के बाद में एक और सम्मेलन बुलाया गया था 23 मई 1947 को, लेकिन इसके कोई भी लाभकारी परिणाम सामने नहीं आए। राजस्थान यूनियन बनाने के लिए ये सारे प्रयास किए गए थे, तो ये आप ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। एकीकरण से पूर्व राजस्थान में कुल कितने ठिकाने थे? देखिए करेक्ट आंसर होगा कुल 3 ठिकाने थे राजस्थान के अंतर्गत एकीकरण से पूर्व। ये 3 ठिकाने कौन-कौन से थे? आगे जो एनसीईआरटी की रिवीजन वाली क्लासेस हमने देखी थी वहाँ पर ये क्वेश्चन हमने देखा था, वहाँ पर मैंने आपको 3 ठिकाने भी बताए थे, तो उनका नाम आपको अब इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है। देखिए एकीकरण से पूर्व राजस्थान में कुल रियासतें थी 19, तो ये भी फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। राजस्थान में कितने केंद्र शासित प्रदेश यहाँ पर थे एकीकरण से पूर्व? देखिए करेक्ट आंसर होगा एक केंद्र शासित प्रदेश था राजस्थान में एकीकरण से पूर्व, कौन सा? अजमेर मेरवाड़ा। निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है चरण और उनके गठन की तारीख के संबंध में? तो देखिए ये क्वेश्चन हमने रिवीजन के रूप में काफ़ी बार देख लिया है। अब तक तो ये जितने भी डेटे हैं ये सभी आपको याद हो जाने चाहिए। राजस्थान एकीकरण के कुल कितने चरण थे? 7 चरण। सातों चरणों की यहाँ पर ये डेट दे रखी है। तो यहाँ पर जो सही सुमेलित नहीं है देखिए वो है ऑप्शन नंबर फिफ्थ, संयुक्त वृहद राजस्थान। इसकी जो यहाँ पर ये स्थापना या फिर गठन डेट है ये सही नहीं है। तो संयुक्त वृहद राजस्थान का गठन हुआ था 15 मई, तो सही है, 15 मई उन्नीस सौ उनपचास को हुआ था, ना कि 1950 में। तो ये आप ध्यान रखिएगा। बाकी जितने भी यहाँ पर ये डेटें दे रखी है ये सभी सही है, तो इनके बारे में आप ध्यान रखिएगा। जो छठा चरण था इसका गठन 26 जनवरी 1950।
सातवें चरण का गठन एक नवंबर 1956 में किया गया था, तो ये आप ध्यान रखिएगा। राजस्थान एकीकरण के चरण और उनकी राजधानी के संबंध में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो देखते हैं। मत्स्य संघ अलवर, राजस्थान संघ कोटा, संयुक्त राजस्थान उदयपुर, वृहद राजस्थान जयपुर, कोई नहीं। देखिए जितने भी चरण और उनकी राजधानियां दे रखी हैं यहाँ पर, ये सभी सही है, तो करेक्ट आंसर होगा कोई नहीं। तो ये आप ध्यान रखिएगा, चारों ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। राजस्थान एकीकरण के चरण और उनके राज प्रमुख के संबंध में कौन सा सही सम्मिलित नहीं है वो बताना है यहाँ पर। तो देखते हैं। मत्स्य संघ उदयभान सिंह धौलपुर, राजस्थान संघ भीम सिंह कोटा, संयुक्त राजस्थान भूपाल सिंह मेवाड़, वृहद राजस्थान मान सिंह प्रथम जयपुर। देखिए करेक्ट आंसर होगा जो वृहद राजस्थान नाम का जो चौथा चरण था राजस्थान एकीकरण का, इसके राज प्रमुख थे मान सिंह द्वितीय, ना कि प्रथम। तो ये आप ध्यान रखिएगा। बाकी के जितने भी ये राज प्रमुख हैं इन चरणों के, ये आप ध्यान रखिएगा। निम्न में से कौन सा जिला मत्स्य संघ में शामिल नहीं था? अलवर धौलपुर थे, भरतपुर और करौली ये भी इसमें शामिल था, झुंझुनू इनमें शामिल नहीं था, तो आप ध्यान रखिएगा। राजस्थान एकीकरण के चरण और उनके प्रधानमंत्री के संबंध में कौन सा सही सम्मिलित नहीं है, तो वो यहाँ पर हमको बताना है। देखते हैं सभी फैक्ट। मत्स्य संघ शोभाराम कुमावत, राजस्थान संघ गोकुल लाल असावा, संयुक्त राजस्थान बलवंत सिंह मेहता, वृहद राजस्थान हीरालाल शास्त्री, कोई नहीं। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा जो यहाँ पर ये जो थर्ड चरण है संयुक्त राजस्थान। देखिए संयुक्त राजस्थान के प्रधानमंत्री बलवंत सिंह मेहता ना होकर इनके प्रधानमंत्री थे माणिक्यलाल वर्मा, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा। और जितने भी ऊपर ये और नीचे ये फैक्ट दे रखा है ये सब भी सही सुमेलित है, तो इनके बारे में भी आप ध्यान रखिएगा। पूर्व राजस्थान में शामिल रियासत नहीं है, तो देखिए राजस्थान एकीकरण का ये दूसरा चरण था, इसमें जो शामिल रियासतें नहीं है वो है जयपुर, जोधपुर और बीकानेर। तो कौन कौन सी शामिल है ये इंपॉर्टेंट है, ये हमें ध्यान रखना है। कौन कौन सी है? कोटा, बूंदी, झालावाड़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, लावा, किशनगढ़, शाहपुरा, कुशलगढ़ और टोंक। तो ये आप ध्यान रखिएगा। राजस्थान एकीकरण के तीसरे चरण संयुक्त राजस्थान में कौन सी रियासत राजस्थान में मिली? देखिए करेक्ट आंसर होगा थर्ड नंबर ऑप्शन उदयपुर।
राजस्थान का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 30 मार्च को। राजस्थान एकीकरण के चौथे चरण में कौन सी रियासत राजस्थान में नहीं मिली? देखिए यहाँ पर जो हमारा सही आंसर होगा वो होगा उदयपुर। राजस्थान एकीकरण के चौथे चरण में मिलने वाली रियासत नहीं है, तो ये तो तीसरे चरण में ही मिल गई थी राजस्थान के अंतर्गत। तो कौन कौन सी रियासतें चौथे चरण में मिलती है राजस्थान में? जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर। मेवाड़ के राजा भूपाल सिंह को एकीकरण के कौन से चरण में महाराज प्रमुख बनाया गया? देखिए करेक्ट आंसर होगा चतुर्थ चरण के अंतर्गत, तो ये आप ध्यान रखिएगा। जवाहरलाल नेहरू ने राजस्थान एकीकरण के कौन से चरण का उद्घाटन किया था? देखिए करेक्ट आंसर होगा संयुक्त राजस्थान का। सरदार पटेल ने राजस्थान एकीकरण के कौन से चरण का उद्घाटन किया? देखिए करेक्ट आंसर होगा फोर्थ नंबर ऑप्शन वृहद राजस्थान का। राजस्थान एकीकरण के कौन से चरण में वृहद राजस्थान और मत्स्य संघ को मिला दिया गया? तो देखिए ये चरण था पांचवा चरण, और इस पांचवें चरण का नाम क्या था? संयुक्त वृहद राजस्थान। राजस्थान एकीकरण के कौन से चरण में आबू दिलवाड़ा क्षेत्र को छोड़कर शेष सिरोही का विलय राजस्थान में कर दिया गया? देखिए करेक्ट आंसर होगा ये चरण था छठा चरण, तो आप ध्यान रखिएगा थर्ड नंबर ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर होगा। देखिए जो आबू दिलवाड़ा का जो क्षेत्र था इसको तो शामिल कर दिया गया था बम्बई के अंतर्गत, बाकी जो शेष सिरोही था उसे राजस्थान में मिला दिया गया था। राजस्थान एकीकरण के कौन से चरण में आबू दिलवाड़ा अजमेर मेरवाड़ा का राजस्थान में विलय हुआ? तो ये चरण था सातवां चरण। कब हुआ था इसका गठन? 1 नवंबर 1956 को। राजस्थान एकीकरण के सातवें चरण में मध्य प्रदेश के किस भाग को राजस्थान में मिलाया गया? देखिए मध्य प्रदेश के मंदसौर में पड़ता था सुनेल टप्पा, जिसे राजस्थान में मिला दिया गया था। राजस्थान एकीकरण के सातवें चरण में राजस्थान के कौन से भाग को मध्य प्रदेश में मिला दिया गया? तो देखिए राजस्थान के झालावाड़ जिले में ये पड़ता था सिरोंज, जिसे बाद में मध्य प्रदेश में मिला दिया गया। विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते समय यह किसने कहा था? मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ। देखिए प्रश्न कई बार कई एग्जाम में आ चुका है। इसका सही आंसर होगा बांसवाड़ा के जो राजा थे महारावल चंद्रवीर सिंह, इनका ये कथन है। किस समिति की सिफारिश पर जयपुर को वृहत राजस्थान की राजधानी घोषित किया गया था? देखिए करेक्ट आंसर होगा second number option P Satyanarayan Rao समिति की सिफारिश के आधार पर, तो आप ये ध्यान रखिएगा।
राजस्थान एकीकरण के समय स्थापित सरकारी कार्यालयों के संदर्भ में गलत युग्म कौन सा है? उच्च न्यायालय जोधपुर, शिक्षा विभाग बीकानेर, खनिज और कस्टम विभाग जयपुर, कृषि विभाग भरतपुर। देखिए यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा खनिज और कस्टम विभाग ये जयपुर के अंतर्गत नहीं था, तो यही हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। बाकी देखिए उच्च न्यायालय का सही दे रखा है, शिक्षा विभाग का भी सही दे रखा है और कृषि विभाग का भी सही दे रखा है, तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। मत्स्य संघ का उपराज्य प्रमुख किसे बनाया गया था? देखिए करेक्ट आंसर होगा करौली के राजा गणेश पाल को मत्स्य संघ का उपराज्य प्रमुख बनाया गया था। रियासती विभाग के अनुसार कौन सी रियासतें पृथक अस्तित्व रख सकती थी? देखिए करेक्ट आंसर होगा जिनकी आय एक करोड़ वार्षिक और जनसंख्या कितनी हो, दस लाख हो, तो आप ये ध्यान रखिएगा। और ये मानदंड पूरा करने वाली राजस्थान की रियासतें थी जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और उदयपुर। राजस्थान एकीकरण के समय अजमेर किस श्रेणी का राज्य था? देखिए ये ग श्रेणी का राज्य था। वृहत राजस्थान से मत्स्य संघ किस समिति की सिफारिश पर जुड़ा? देखिए करेक्ट आंसर होगा ये समिति थी शंकर राव देव समिति। गोकुल भाई भट्ट का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो करेक्ट आंसर होगा हातल गांव में। तो यहाँ पर हमारे चैप्टर नंबर सिक्स के सारे क्वेश्चन कवर हो गए हैं। चैप्टर नंबर सेवन की शुरुआत करते हैं जिसका नाम है राजस्थान की शौर्य परंपरा। तो इस चैप्टर से अधिक क्वेश्चन नहीं बनते हैं, जितने भी बनते हैं वो देख लेते हैं। यह कथन किसका है? राजस्थान की भूमि में ऐसा कोई फूल नहीं होगा जो राष्ट्रीय वीरता और त्याग की सुगंध से भरकर नहीं झूला हो। तो यह कथन किन का है? देखिए ये कथन है कर्नल जेम्स टॉड का, तो आप ध्यान रखिएगा। सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा। दिल्ली बम कांड की घटना कब हुई थी? देखिए ये घटना हुई थी उन्नीस सौ बारह के अंतर्गत, तो आप ध्यान रखिएगा। लॉर्ड हार्डिंग्स को मारने के प्रयास में दिल्ली बम कांड में प्रताप सिंह और जोरावर सिंह की महत्वपूर्ण भूमिका रही थी, तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। राजस्थान में कोई छोटा सा राज्य भी ऐसा नहीं है जिसमें थर्मोपोलिस जैसी रणभूमि न हो और शायद ही ऐसा कोई नगर न मिले जहां लियोनिदास जैसा वीर पुरुष पैदा नहीं हुआ हो। यह कथन किसका है? देखिए यह कथन है कर्नल जेम्स टॉड का, तो सेकंड नंबर ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर होगा, तो आप ये ध्यान रखिएगा।
वह बच्चों तुम्हें दिखाए झांकी हिंदुस्तान की नामक प्रसिद्ध गीत किसने लिखा था? देखिए हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, कवि प्रदीप के द्वारा ये लिखा गया था। गुरु गोविंद गिरी ने, यहाँ पर ये संप सभा होगा, संप सभा की स्थापना कब की? तो देखिए गोविंद गुरु ने संप सभा की स्थापना की थी अठारह सौ तिरासी ईस्वी में, और किन के साथ मिलकर, तो इनका नाम भी आप ध्यान रखिएगा, सुरजी भगत के साथ मिलकर, तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। मानगढ़ पहाड़ी हत्याकांड कब हुआ था? देखिए यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, 1913 के अंतर्गत हुआ था मानगढ़ पहाड़ी हत्याकांड। मानगढ़ पहाड़ी वर्तमान बांसवाड़ा जिले के अंतर्गत पड़ती है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। इसमें देखिए 1500 से अधिक आदिवासियों को अंग्रेजों ने घेर कर मार डाला था मानगढ़ पहाड़ी हत्याकांड में, तो आप ये ध्यान रखिएगा। भारत का सर्वोच्च शौर्य सैन्य अलंकरण कौन सा है? तो देखिए यह है परमवीर चक्र। मेजर पीरू सिंह शेखावत को मरणोपरांत परमवीर चक्र से कब नवाजा गया? देखिए इनको नवाजा गया था उन्नीस सौ बावन में, तो आप ये ध्यान रखिएगा। इनका जन्म रामपुर बेरी के अंतर्गत होता है, ये झुंझुनू के अंतर्गत है, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, रामपुर बेरी। राजस्थान के किस जिले में मेजर शैतान सिंह का जन्म हुआ था? देखिए करेक्ट आंसर होगा जोधपुर में जन्म हुआ था मेजर शैतान सिंह का। इनको भी मरणोपरांत परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था उन्नीस सौ तिरसठ में। सूबेदार चूनाराम फागड़िया का जन्म कहाँ पे हुआ था? देखिए इनका जन्म हुआ था लक्ष्मणगढ़ के अंतर्गत, तो सेकंड नंबर ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर होगा। लक्ष्मणगढ़ सीकर के अंतर्गत है। और देखिए अगर आप ध्यान रखना चाहें तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं, जो ये सूबेदार चूनाराम फागड़िया है, लक्ष्मणगढ़ तहसील में इनका जन्म हुआ था एक ढाणी के अंतर्गत, उस ढाणी का नाम है डलमास की ढाणी, तो ये भी आप अगर ध्यान रखना चाहें तो ध्यान रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर सारे क्वेश्चन हमने कवर कर लिए हैं। बुक के एंडिंग में देखिए कुछ फैक्ट यहाँ पर ये दे रखे हैं, किन का संबंध कहाँ से है, तो हम देख लेते हैं जल्दी, और थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा फैक्ट वो भी देखते हैं। देखिए यहाँ पर दे रखा है सैनिक ढोलक सिंह, इनका जन्म सेखला जूनावास जोधपुर के अंतर्गत हुआ था। इन्हें मरणोपरांत महावीर चक्र से सम्मानित किया गया था। बाद में है कर्नल हनुत सिंह, जिनका संबंध है जसोल बाड़मेर से, तो आप ध्यान रखिएगा। फ़क्र ए हिंद इनकी उपाधि है, तो ये आप ध्यान रखिएगा।
लेफ्टिनेंट कर्नल सवाई भवानी सिंह, इनका संबंध है जयपुर से। नायक सुगन सिंह, इनका संबंध नागौर से है। नायक दिगेंद्र कुमार परसवाल झालरा सीकर। कैप्टन महेंद्र सिंह तंवर, इनका संबंध है सीकर से। अशोक चक्र मरणोपरांत इनको दिया गया था 1965 में। Brigadier Bagh Singh Rathore Bikaner, captain Narpat Singh Rathore Jodhpur, major Ranjit Singh Shekhawat Jhunjhunu, lieutenant Arvind Kumar Burdak Palthana Sikar. ए मेरे वतन के लोगों नामक प्रसिद्ध गीत कवि प्रदीप कवि प्रदीप का मूल नाम क्या था? रामचंद्र द्विवेदी, और इनका जन्म हुआ था मध्य प्रदेश के अंतर्गत। तो ये सारे फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। पुलवामा हमले में शहीद राजस्थान के जवान कौन कौन थे? देखिए एक घटना हुई थी 14 फरवरी 2019 के अंतर्गत। देखिए राजस्थान के शहीद थे इसमें हेमराज जी मीणा कोटा, रोहितांश लांबा जयपुर, जीतराम भरतपुर, नारायण लाल गुर्जर राजसमंद और भगीरथ भीलवाड़ा। तो इनके बारे में थोड़ा बहुत फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। आपकी जो थर्ड ग्रेड का एग्जाम होगा उनमें ये वाले फैक्ट पूछे जा सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। आज का आपका कमेंट वर्क ये है, एकीकरण से पूर्व राजस्थान में कितने ठिकाने थे और इस ठिकाने का नाम क्या है वो भी आपको कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है। इस वीडियो में इतना ही है। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और GK Tricks Education नाम से ही हमारा टेलीग्राम का चैनल है, उससे भी ज़रूर ज्वाइन होएगा। तो इस वीडियो में इतना ही है, धन्यवाद।